Hello friends, this is Vihaan. Hrtc conductor क्या आप तैयारी कर रहे होंगे, बहुत सारे सवाल आपके होंगे, लेकिन अगर ये टेस्ट आपके छूट गए बहुत कुछ छूट जाएगा आपका। इससे पहले के सभी टेस्ट लेने के लिए आपने सिंपली करना क्या है, व्हाट्सएप करना है। Hrtc Conductor के लिए स्पेशल कोर्सेज बैच स्टार्ट हो चुका है, पूरा का पूरा सेगमेंट कंडक्टर का ले लेना टाइम से पहले, नहीं तो बाद में टाइम नहीं रहता है फिर स्टडी करने का। तो अच्छे से घर बैठ के जब भी आपका टाइम शेड्यूल है अच्छे से पढ़ना शुरू करो, व्हाट्सएप करो और सारा का सारा सेगमेंट, नोट्स, एमसीक्यू, टेस्ट सब कुछ ले लीजिए। पहला question बताना है, बेगार शब्द कौन सा शब्द है बताइए? क्या ये हिंदी वर्ड है, संस्कृत है, पर्शियन है, अरेबिक है, बताइए। फ्रेंड्स जो बेगार शब्द है वो आपका पर्शियन वर्ड है, ठीक है। एग्जामिनर में क्वेश्चंस पूछा है ये। नेक्स्ट बात करेंगे, भारतीय उन्नत अध्ययन अध्ययन संस्थान शिमला को पहले कहा जाता था Indian Institute of Advanced Studies, बताइए, बहुत आपने सुना होगा। ये तो आने चाहिए क्वेश्चंस, गलत नहीं होने चाहिए। Viceroy Regal Lodge, Regal Lodge, ठीक है, क्या कहते थे? Viceroy Regal Lodge, clear. Next देखेंगे, पझोता क्षेत्र जहां पझोता आंदोलन शुरू हुआ सिरमौर जिले की किस तहसील में स्थित है? बहुत सारे आपके doubts हैं कि एचपीजी के कहां से रीड करें। देखिए एचपीजी के का पूरा का पूरा कंसाइज ले लीजिए, बिग टेस्ट आपको मिल रहा है, नोट्स, एमसीक्यूज, एचपीजी के आज से दस साल पुराना जितने जितने question पेपर में बना, किस टाइप का बना, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कंडक्टर के लिए, ये चीजें मिस नहीं होनी चाहिए आपकी। ये चीजें मिस हुई तो फिर लास्ट में क्या होता है कि काश ये पांच छह क्वेश्चंस की कलेक्शंस कहीं से मिल जाती या ये सारे के सारे कलेक्शंस मिल जाती तो कितना अच्छा होता। तो व्हाट्सएप करके ये जल्दी से ले लो। पझोता क्षेत्र जहां पझोता आंदोलन शुरू हुआ सिरमौर जिले की किस तहसील में स्थित है? The right answer is option number जल्दी से बी, राजगढ़। वेल डन, आपका question बिल्कुल सही है अगर आपने सोचा है तो। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस स्थान पर यमुना नदी हिमाचल प्रदेश के क्षेत्र में प्रवेश करती है? देखिए हिमाचल प्रदेश की रिवर्स अच्छे से पढ़ो, कहाँ से निकल रही है, कहाँ जा रही है, कौन कौन से हाइड्रो प्रोजेक्ट इसमें है, किस नदी के ऊपर है, कितनी मेगावाट की विद्युत क्षमता है, ये पढ़ना पड़ेगा, ये छूटना नहीं चाहिए। लेकिन ये तो पढ़ लिया, अब क्या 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 एग्जाम क्रैक हो जाएगा? नहीं, अभी भी बहुत कमी है। मॉडिफाइड की इफेक्ट ये तो पढ़ा ही नहीं।
ठीक है, ये भी पढ़ने हैं। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, खदर माजरी। क्लियर? ये मॉक टेस्ट के रूप में खुद को तैयारी में चेक करो ये, ठीक है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन हिमाचल प्रदेश का एक प्रसिद्ध हस्तशिल्प नहीं है? नहीं है की बात हुई है यहां पर, याद रख लेना। वुडन कार्व कार्विंग्स क्या होता है पहले तो ये पता होना चाहिए। वुडन कार्विंग्स क्या होता है? ये होती है ना लकड़ी की नक्काशी, हिमाचल में आपको बहुत जगह मिल जाएगी लकड़ी की नक्काशी, आपने देखी होगी, आपके माइंड में इस टाइम चित्र भी आ रहे होंगे। एम्ब्रॉयडरी, एम्ब्रॉयडरी क्या होता है? कढ़ाई, जो ठीक है, जो क्लोथ्स के ऊपर होती है कढ़ाई, उसको क्या बोलते हैं? एम्ब्रॉयडरी। ये भी आपको बड़ी अच्छे से मिलेगी। पेंटिंग्स हिमाचल की प्रसिद्ध है, नो डाउट। लेकिन ब्रास फर्नीचर, ये ब्रास फर्नीचर क्या होता है आखिर? पीतल का जो फर्नीचर होता है ना, तो ये हस्तशिल्प नहीं है हिमाचल में, ठीक है। निम्नलिखित में कौन कौन हिमाचल प्रदेश का एक प्रसिद्ध हस्तशिल्प नहीं है, हैंडीक्राफ्ट नहीं है, नहीं है, कौन सा नहीं है? ब्रास फर्नीचर नहीं है, पीतल का furniture. Clear? D right answer. Next देखेंगे निकोलस रोरिच, याद रख लेना इस question को। निकोलस रोरिच नगर में प्रसिद्ध रोरिच आर्ट गैलरी से संबंधित है, निम्नलिखित देश में से है। किस देश से संबंधित है? बहुत बार सुना होगा, Germany, Russia, Poland, France. Nicholas Roerich नगर में प्रसिद्ध रोरिच आर्ट गैलरी से संबंधित है, निम्नलिखित देश में से है, बताइए। बी रशिया। ठीक है, I hope आप मेरे साथ आंसर सोच रहे होंगे। Russia is the right answer. Next देखेंगे, हिमाचल प्रदेश में पाए जाने वाले सुंदर नगर कला मंदिर इसके प्रतिनिधि हैं। अगर सरकारी नौकरी चाहिए तो मेहनत करनी पड़ेगी, बहुत सारी नीड्स एंड ड्रीम्स पूरी हो जाएंगी आपकी, कुछ भी नहीं बचेगा फिर, सब कुछ हासिल होगा। बस मेहनत करो, अच्छे से पढ़ो, बहुत कुछ पढ़ो। बताइए इसका सही आंसर। हिमाचल प्रदेश में पाए जाने वाले सुंदर नगर कला मंदिर इसके प्रतिनिधि हैं। अगर आपने सोचा है Gupta art, well done, Gupta art. Friends, Himachal Pradesh में पाए जाने वाले जो सुंदर नगर कला है, जो जो जितने भी मंदिर है, इसके प्रतिनिधि है, गुप्त आर्ट से रिलेटेड है ये सारे, ठीक है, Gupta art, option number B. Next देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन हिमाचल प्रदेश में हिम प्रगति प्रणाली का एक घटक नहीं है? जितने भी सरकार की स्कीम्स हैं पढ़ लेना उन्हें अच्छे से। ये स्कीम्स क्लियर होती है करंट अफेयर्स से, प्रीवियस करंट अफेयर्स भी और इस साल का करंट अफेयर्स भी।
हिमाचल जी के अच्छे से कर लेना, जी के पूरा करना पड़ेगा, मत छोड़ो कुछ भी। कंडक्टर का टेस्ट है, सिर्फ इंपॉर्टेंट की इफेक्ट पढ़ के जाओ, कुछ नहीं होगा, निकल जाएगा एग्जाम। नहीं पता लग रहा है व्हाट्सएप कर लो, ले लीजिए टाइम से पहले, घर में बैठ कर पढ़ना शुरू कर दीजिए बस। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी फॉरेस्ट। बाकी सभी हैं, वेलफेयर की बात करें तो वो भी है, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन भी है, जनमंच भी है, लेकिन फॉरेस्ट नहीं है। नेक्स्ट देखेंगे, महामाया बाला सुंदरी मंदिर हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर स्थित है? देखिए ऑप्शन देखिए, क्या ये उदयपुर है, त्रिलोकपुर है, प्रागपुर है, बिलासपुर है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी त्रिलोकपुर। कहाँ पे है ये? नाहन सिरमौर में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, हिमाचल प्रदेश राज्य सहकारी बैंक का मुख्यालय किस स्थान पर है? क्या ये शिमला में है, सोलन में है, कांगड़ा में है या फिर मंडी में है? एचपी स्टेट कोऑपरेटिव बैंक की बात हो रही है यहाँ पर, हेडक्वार्टर्स। अगर आपने ए सोचा है शिमला तो वेल डन, question सही है। साथ साथ में सोचते रहिए, ठीक है। ये मॉक टेस्ट, इससे आपका नॉलेज बढ़ता है और पता लगता है कि कहाँ पे कमियां हैं। हिमाचल प्रदेश के पहले राज्यपाल कौन थे? First governor of Himachal Pradesh. जितने भी ये फर्स्ट हैं, कंडक्टर की स्पेशलिस्ट ही है, question बनते हैं, कमीशन डालेगा क्वेश्चंस को। फर्स्ट और आखिरी पढ़ के जाना। ए चक्रवर्ती, हिमाचल प्रदेश के पहले राज्यपाल कौन थे? चक्रवर्ती, ठीक है। चलिए, हरला नदी निम्नलिखित में से किस नदी की सहायक नदी है? यानी कि ट्रिब्यूटरीज, जितनी भी सहायक नदियां हैं, ठीक है, ये पढ़ लो अच्छे से, कुछ भी छूटना नहीं चाहिए। अब देखिए इस टॉपिक से question बन रहा है आपका, ठीक हो रहा है कि गलत हो रहा है। सी ब्यास। हरला नदी निम्नलिखित में से किस नदी की सहायक नदी है? ब्यास। चलिए, पंचवर्षीय योजना के दौरान किस क्षेत्र का योजना परिव्यय सबसे अधिक था? फर्स्ट फाइव ईयर प्लान बनता है क्वेश्चंस, पंचवर्षीय से बन रहे हैं क्वेश्चंस, ठीक है। एग्रीकल्चर याद रख लो, ठीक है फ्रेंड्स। प्रथम पंचवर्षीय योजना के दौरान एग्रीकल्चर से योजना परिव्यय सबसे अधिक था, ठीक है। नेक्स्ट है यहां पर, चांदी की क्रांति किसके उत्पादन से संबंधित है? क्या ये मिल्क है, एग्स है, चीज है या फिर कॉटन है? बताइए। चांदी की क्रांति की बात हो रही है, फोकस करो क्वेश्चंस के ऊपर। The right answer is option number B, यानी कि एग्स। क्लियर। नेक्स्ट देखेंगे, किस वर्ष को महान विभाजन का वर्ष के रूप में जाना जाता है? Great divide, years of great divide. Friends, 1921 के बाद से भारत की आबादी बढ़ती चली गई। 1921 से पहले कभी हमारी जनसंख्या बढ़ जाती थी तो कभी घट जाती थी। इसी वजह से सॉरी नाइनटीन ट्वेंटी वन इसका सही होगा, ठीक है। मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ इसका सही आंसर, ठीक है। 1921 के बाद से, उन्नीस सौ इकहत्तर नहीं, 1921, ठीक है, 1921 के बाद से भारत की आबादी बढ़ती चली गई, ठीक है। होता क्या था कि 1921 से पहले कभी हमारी जो जनसंख्या थी वो कभी बढ़ जाती थी, कभी घट जाती थी। इसी वजह से 1921 के साल को द ग्रेट डिवाइड कहा जाता है। Right answer option number D, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे, कुनैन निम्नलिखित में से किससे निकाला जाता है? एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम, विच फ्रॉम, बताइए। कुनैन होता क्या है फ्रेंड्स? कुनैन प्राकृतिक रूप से सिनकोना के पेड़ की छाल में पाया जाता है, ठीक है। तो यानी कि नन ऑफ दिस इसका राइट आंसर होगा, यानी कि इनमें से नहीं है, ठीक है। मैंने आपको राइट आंसर बता दिया है कि कुनैन जो है वो प्राकृतिक रूप से सिनकोना के पेड़ की छाल में पाया जाता है। तो सिनकोना होता तो हम सही कर सकते थे, लेकिन यहाँ पर तो नन ऑफ दिस है तो नन ऑफ दिस, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे, दांत और हड्डियां किससे शक्ति और कठोरता प्राप्त करते हैं? ये बहुत ही सिंपल सा है, सभी को आता होगा, ठीक है। बताइए इसका सही आंसर, बताइए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, कैल्शियम, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे, द जज ordered that the criminal be put dash death. English की बात हो रही है जी, इंग्लिश कहां से करें? रिकॉर्डेड लेक्चर्स मिल रहे हैं इंग्लिश के, परफेक्ट टीचर्स के अंडर, पढ़ लीजिए उन्हें, व्हाट्सएप करके ले लो, ठीक है। एक्सपर्ट पैनल के अंडर करोगे अच्छा रिजल्ट आएगा। द जज ordered that the criminal be put dash death, यानी कि जज ने आदेश दिया कि अपराधी को फांसी की सजा दी जाए, मौत होने तक दे दो उसे फांसी, मतलब टू, मौत के घाट उसे उतार दी जाए, टू, ठीक है। और ये फैक्ट्स होते हैं कि कैसे लगाने हैं, किस तरह से ये यूज करना है। ग्रामर में ज्यादा डीपली मत जाओ, फैक्ट पकड़ो, ठीक है। ट्रिक्स होते हैं इनके भी, कर लोगे तो भला हो जाएगा आपका। करेक्टली स्पेल्ड वर्ड इज, बताइए, देखिए करेक्टली स्पेल्ड हमने देखना है यहाँ पर, इसका सही आंसर क्या होगा? देखिए देखिए जल्दी से देखिए। अगर आपने ऑप्शन नंबर बीस चूज किया तो वेल डन, रिक्वायरमेंट आपका बिल्कुल सही आंसर है, करेक्ट स्पेलिंग इसकी ये होती है। शुद्ध शब्द हमने देखना है, बताइए किस तरह से लिखा जाता है कार्यक्रम भाई।
Option number A, well done, question सही है आपका। नेक्स्ट देखते हैं, अमर की भाववाचक संज्ञा, अमर की भाववाचक संज्ञा 21 का। देखिए अमर की भाववाचक संज्ञा, देखिए ये संज्ञा के आखिर पहचाने कैसे, बहुत टाइम हो गया है जी, हमें तो व्याकरण छोड़े हुए नहीं पता लगता है हिंदी का। मैं आपको टू सेकेंड ट्रिक्स वाली रिकॉर्डेड क्लासेस एक्सपर्ट के अंडर हम आपको दे रहे हैं, सिर्फ दो सेकंड की पहचान करनी है आपको। कारक से लेकर विशेषण से लेकर सर्वनाम से लेकर संज्ञा से लेकर क्रिया से लेकर संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य, सब कुछ टू सेकंड्स में क्लियर कर लोगे आप। टू सेकंड देख के पता लग जाएगा। ये ट्रिक्स होते हैं, ये ट्रिक्स कोई नहीं बताता है। इसके लिए आपको क्या करना है, व्हाट्सएप करना और ये सारे लेक्चर्स ले लेने हैं हिंदी के लिए। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अमरत्व। क्लियर। नेक्स्ट देखेंगे, सबसे अजीब सा question होते हैं जब भी कॉन्स्टिट्यूशनल टाइप क्वेश्चंस बन जाता है, संविधान से रिलेटेड क्वेश्चंस बन जाते हैं। आपको सिर्फ फैक्ट याद करने हैं, फंडामेंटल राइट्स, ड्यूटीज, ठीक है, थोड़े से आर्टिकल्स हो गए, उन आर्टिकल्स का महत्व हो गया, और जो बार बार पूछे जा रहे हैं वो क्वेश्चंस हो गए, वहीं तो question आएगा कंडक्टर में। बताइए संविधान का भाग थर्ड जो है किससे संबंधित है, किससे, कॉन्स्टिट्यूशन डील्स विद पार्ट थ्री, बताइए। इसका सही आंसर होगा option number C, fundamental rights, ठीक है। और इलेक्शन से रिलेटेड question हो गया, सिटीजनशिप से रिलेटेड अभी आपको क्वेश्चंस नहीं आएगा, इलेक्शन से रिलेटेड question होगा, ठीक है। कुछ जो संविधान संशोधन हो रहे हैं, ठीक है, कौन कौन से बिल्स में हो रहे हैं, ठीक है, जो इंपॉर्टेंट है फैक्ट है वो आपको पढ़ के जाना है, ठीक है। राष्ट्रपति प्रेसिडेंट हो गया, लोकसभा राज्यसभा हो गई, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन असेंबलीज हो गई, ठीक है, और शपथ हो गई, एजेस हो गई, ये क्वेश्चन होते हैं जो आपको पढ़ के जाने हैं, ठीक है। तो उसका सही आंसर होगा फंडामेंटल राइट्स। आपदा प्रबंधन अधिनियम किस वर्ष बनाया गया था? डिजास्टर मैनेजमेंट की बात हो रही है, बहुत बार question बनता है। जब भी डिजास्टर मैनेजमेंट की बात हो तो डायरेक्ट आपको याद रखना है कि इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि 2005 की आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 में बनाया गया था। क्लियर। नेक्स्ट देखते हैं, चमड़ा निर्यात परिषद भारत में किस स्थान पर, देखिए यहाँ पर जो question है, यहाँ पर यह question पूछा गया है कि जो चमड़ा निर्यात में है भारत किस स्थान पर स्थित है, ठीक है, एक्सपोर्ट करने में, लेदर एक्सपोर्ट करने में, ठीक है, भारत में किस स्थान पर स्थित है जो चमड़ा निर्यात होता है, भारत में किस स्थान पर स्थित है?
मतलब यहाँ पे question में ये पूछा गया कि भारत की ऐसी कौन सी स्टेट है, ठीक है, जो चमड़ा निर्यात करने में, एक्सपोर्ट करने में सबसे नंबर वन पर है, ये question में है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि Chennai, option number A Chennai. Next है यहाँ पर national biodiversity authority is यानी कि राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण है। क्या है ये? बहुत बार क्वेश्चंस बनता है जैव विविधता प्राधिकरण। फ्रेंड्स जब भी बात आएगी तो आपको याद रखना है कि ये स्टैट्यूटरी बॉडी भी है और रेगुलेटरी बॉडी भी है, ठीक है, स्टैट्यूटरी बॉडी भी है और रेगुलेटरी बॉडी भी है, तो यानी कि बी और डी इसका सही आंसर होगा। और थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है, बी डी, ठीक है, बी डी इसका सही आंसर होगा। अब करना क्या है, कंडक्टर के लिए MCQs, mock test, recorded lectures ये ले लीजिए और अपने टाइम के अकॉर्डिंग पढ़ना शुरू करो, टेस्ट लगाना शुरू करो। हम आपको यहाँ पर अनलिमिटेड टेस्ट देने वाले हैं, बस क्वेश्चंस नहीं छूटेगा आपका, ठीक है। तो इस बार एक गलती मत करना, ज्वाइन टाइम से पहले करना। और मैं खुद आप सभी की यहाँ पर मैं आपको वचन देता हूँ, क्वेश्चंस नहीं छूटेगा आपका। तो पहली क्लास थी, पहला मॉक टेस्ट था। आगे के मॉक टेस्ट के लिए चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।